वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। गणपति बाप्पा मोरया। तो कल थी गणेश चतुर्थी और कल सबके यहाँ गणपति बाप्पा आ गए होंगे। तो हमारे यहाँ भी गणपति बाप्पा का आगमन हो चुका है और कल मैंने बनाए थे गणपति बाप्पा के फेवरेट चूरमा के लड्डू। तो चलिए आज मैं आपके साथ चूरमा के लड्डू की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो चूरमा के लड्डू बनाने के लिए यहाँ पे मैंने गेहूँ का दरदरा आटा ले लिया है। तो इस तरह का गेहूँ का दरदरा आटा हमें लेना है। तो दो कप हम लेंगे गेहूँ का दरदरा आटा। अगर आपके पास इस तरह का मेज़रिंग कप नहीं है तो आप कोई कटोरी का भी नाप ले सकते हो। तो चलिए दो कप मैंने ले लिया है दरदरा आटा और एक कप मैंने ऐड कर दिया है गेहूं का बारीक वाला आटा, जिससे हम रोटियां बनाते हैं। गेहूं का बारीक वाला आटा ऐड करने से लड्डू में बाइंडिंग बहुत ही अच्छी आती है, लड्डू बनने के बाद बिखर नहीं जाते हैं। और अब इसके अंदर मैंने ऐड की है दो चम्मच भर के मोटी वाली सूजी। आप बारीक वाली सूजी भी ऐड कर सकते हो, जिसे हम रवा बोलते हैं। और अब इसके अंदर ऐड करेंगे चार चम्मच भर के घी। और अब इन सबको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। घी और आटा अच्छे से मिक्स हो जाए उसके बाद इस तरह मुट्ठी में लेके उसे दबाना है। तो इस तरह का शेप ले ले आटा तो समझ लेना है कि घी हमारा बराबर है। अगर आटा बिखर जाए तो एक चम्मच घी हम और ऐड करेंगे। और अब थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके हम आटा लगा लेंगे। तो यहाँ पे हमें आटा कैसा लगाना है, तो आटा हमें एकदम सख्त लगाना है। पानी थोड़ा थोड़ा ही ऐड करेंगे और आटे को गूंथते जाएंगे। तो इस तरह का एकदम सख्त आटा हम लगा लेंगे। आटा थोड़ा सा लूज़ होगा तो हमारे लड्डू भी थोड़े से चिपचिपे बनेंगे। तो यहाँ पे ये हमें ध्यान रखना है कि आटा हमारा सख्त लगना चाहिए। चलिए अब आटे को हमें बिल्कुल भी रेस्ट नहीं देना है। तो यहाँ पे मैंने पहले थोड़ा सा तेल ले लिया है कढ़ाई में और उसे गर्म करने के लिए रख दिया है। आप तेल की जगह घी का भी यूज़ कर सकते हो। तो चलिए अब हम जो आटा है उससे बना लेते हैं मुठिया। तो मुठिया बनाने के लिए थोड़ा सा आटा हमें हाथ में लेना है और दोनों हाथों से हमें इस तरह उसे दबा लेना है। और उसके बाद चार उंगली उसमें हम इस तरह प्रेस करेंगे कि उसके अंदर उंगली का शेप आ जाए। मतलब कि आप देख सकते हो कि मैंने किस तरह बनाया है। इस तरह मुठिया बनाने से मुठिया अंदर से एकदम अच्छे से पकता है, बिल्कुल भी कच्चा नहीं रह जाता है। तो इस तरह हम सारे मुठिया रेडी कर लेंगे। यहाँ पे तेल भी हमारा अच्छा खासा गर्म हो गया है और अब मुठिया को डाल देंगे तेल के अंदर। तो मैंने यहाँ पे बड़ी सी कढ़ाई ली है तो सारे मुठिया मैंने एक साथ इसके अंदर डाल दिए हैं। और अब मीडियम टू लो फ्लेम पे मैंने इसे फ्राई कर लिया है। इसे हमें हाई फ्लेम पर बिल्कुल भी फ्राई नहीं करना है। अगर हम हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे तो मुठिया अंदर से कच्चे रह जाएंगे और बाहर से एकदम लाल हो जाएंगे। तो मुठिया को अलटते पलटते हुए हमें पाँच से छः मिनट तक फ्राई कर लेना है। पाँच से छः मिनट में इस तरह का गोल्डन ब्राउन कलर आ जाएगा।
और सारे मुठिया हमारे एकदम अच्छे से फ्राई हो जाएंगे। तो ये देखिए सारे मुठिया को मैंने फ्राई कर लिया है। और अब मुठिया बहुत ही गर्म है तो उसे थोड़ा सा हम ठंडा होने देते हैं, तब तक हम और तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले ली है इलायची, क्योंकि चूरमा के लड्डू के अंदर इलायची का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। तो यहाँ पे मैंने तीन से चार इलायची के दाने निकाल लिए हैं। और अब मैंने ले ली है चीनी, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है ना कि इलायची के दाने अच्छे से पीसते नहीं हैं, मतलब कि उसका अच्छे से पाउडर नहीं बनता है और किसी-किसी को इलायची के दाने मुंह में आए तो अच्छा नहीं लगता है। तो थोड़ी सी चीनी हम ऐड करेंगे इलायची को पीसने के लिए, तो इलायची अच्छे से पीस जाएगी और इलायची का एकदम फाइन पाउडर बन जाएगा। और अब उसके साथ ही मैंने थोड़ा सा जायफल भी घिस लिया है, क्योंकि लड्डू में जायफल का टेस्ट भी बहुत ही अच्छा लगता है। और यहाँ पे लड्डू को ऊपर से डेकोरेट करने के लिए थोड़े से काजू को मैंने दो पार्ट में डिवाइड करके रख लिया है। यहाँ पे हमारे मुठिया भी अच्छे से ठंडे हो चुके हैं, तो इस तरह बड़े-बड़े पीसेस में मैंने उसे तोड़ लिया है। और अब मैंने निकाल लिया है एक मिक्सर जार और ये जो मुठिया के पीसेस है उसे डाल देंगे जार में और मुठिया को हम पीस लेंगे। जब मैं छोटी थी तब हमारे घर पे मिक्सचर नहीं था, तो मम्मी क्या करती थी, ये जो मुठिया है उसे कूट लेती थी और छलनी से छान लेती थी। इस तरह मुठिया से चूरमा रेडी करती थी। लेकिन अब ये काम बहुत ही ईजी हो चुका है क्योंकि सबके घर पे अब मिक्सचर होता है। तो ये देखिए मैंने एक बैच पीस ली है और अब दूसरी बैच भी मैंने डाल दी है मिक्सचर में और उसे भी मैंने पीस लिया है। तो इस तरह का हमें चूरमा बना लेना है। आप देख सकते हो कि एकदम फाइन भी नहीं है और एकदम दरदरा भी नहीं है, मीडियम हमें इसे पीस लेना है। चलिए अब ये जो कढ़ाई है उसमें से तेल मैंने निकाल लिया है और अब कढ़ाई में ही हम ले लेंगे थ्री फोर्थ कप घी। तो आप घी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, मतलब कि आपको ज़्यादा घी पसंद है तो ज़्यादा भी ऐड कर सकते हो, लेकिन ये जो मेज़रमेंट आपको मैंने बताया है थ्री फोर्थ कप वो एकदम परफेक्ट है। तो घी ले लेंगे कढ़ाई में और घी को थोड़ा सा गर्म होने देंगे। घी अच्छे से गर्म हो जाए उसके बाद उसके अंदर डाल देंगे एक कप भर के गुड़। तो यहाँ पे दो तरह के मैंने गुड़ लिए हैं, देसी भी लिया है थोड़ा सा और थोड़ा सा कोल्हापुरी भी लिया है। आप चाहो तो कोई एक गुड़ से भी इसे बना सकते हो और आप कितना मीठा खाते हो उसके हिसाब से गुड़ की क्वांटिटी भी कम ज़्यादा कर सकते हो। और अब यहाँ पे हमें घी और गुड़ का कोई पाया नहीं बनाना है, सिर्फ गुड़ को हमें इसके अंदर मेल्ट करना है। गुड़ मेल्ट होने के बाद थोड़े से बबल आने लगे तब गैस की फ्लेम को हम ऑफ कर लेंगे और ये जो चूरमा हमने रेडी किया है वो इसके अंदर डाल देंगे। इलायची और जायफल का पाउडर भी डाल देंगे। थोड़ी सी मैंने इसके अंदर किशमिश ऐड की है क्योंकि चूरमा के लड्डू में किशमिश बहुत ही अच्छी लगती है। और अब एक थाली ले लेंगे और उसके अंदर डाल देंगे पॉपी सीड्स यानी कि खसखस, और ये जो लड्डू है उसे हम शेप दे देंगे। अगर आपके पास लड्डू बनाने का मोल्ड है तो आप उससे भी लड्डू बना सकते हो। अगर आपके पास मोदक वाला जो मोल्ड आता है वो है तो आप उससे मोदक का भी शेप लड्डू को दे सकते हो। और लड्डू हमारे बनके रेडी है। ऊपर से मैंने थोड़े से इसके ऊपर पॉपी सीड्स लगा दिए हैं ताकि देखने में बहुत ही अच्छा लगे। और ये जो काजू मैंने डिवाइड करके रखे थे तो एक काजू मैंने इसके ऊपर रख दिया है। तो ये लीजिए लड्डू हमारे एकदम रेडी है। तो इस तरह सारे लड्डू हमें रेडी कर लेने हैं। और यहाँ पे जो मेज़रमेंट मैंने आपको बताया है उससे आप मीडियम साइज़ के पंद्रह से सोलह लड्डू बना करके रेडी कर सकते हो। तो ये लीजिए चूरमा के लड्डू बन करके एकदम रेडी है। फटाफट से और बहुत ही आसानी से ये बन जाते हैं।
तो गणपति बाप्पा तो अभी बहुत दिनों तक रहने वाले हैं तो एक दिन गणपति बाप्पा को ये चूरमा का लड्डू का भोग ज़रूर लगाइएगा। तो अगर आपको आज की चूरमा के लड्डू की रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करिएगा। चलिए मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय। जय श्री कृष्ण, गणपति बाप्पा मोरिया।